Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज का टॉपिक है सीखना यानी अधिगम यानी Learning. तो आज हम सीखना यानी Learning के बारे में जानेंगे कि Learning क्या है यानी अधिगम क्या है, इसकी परिभाषाएं क्या हैं और इसकी विशेषताएं क्या हैं, इसको प्रभावित करने वाली कारक क्या होते हैं, इस सीखने की विधियां क्या हैं। ठीक है, तो चलिए जानते हैं इसके बारे में। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, बीच में स्किप मत कीजिएगा। ये टॉपिक आपके TGTPGT exam के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है एंड इसकी परिभाषाएं वेरी इंपॉर्टेंट होती हैं। तो जानते हैं सीखना क्या है। जैसे कि प्रत्येक प्राणी, प्रत्येक व्यक्ति प्रतिदिन अपने जीवन में कुछ नए नए अनुभव एकत्र करता है एंड नवीन अनुभव व्यक्ति के व्यवहार में वृद्धि तथा संशोधन करते हैं। ठीक है, नए नए अनुभव एकत्र करता है, जो नए नए अनुभव एकत्र करता है, तो नवीन अनुभव प्राप्त करता है, वो व्यक्ति के व्यवहार में वृद्धि करता है तथा संशोधन करता है। इसलिए ये अनुभव तथा इनका उपयोग करना ही क्या होता है, सीखना कहलाता है। मनोवैज्ञानिकों ने सीखने को मानसिक प्रक्रिया कहा है। क्या कहा है? मानसिक प्रक्रिया। और यह क्रिया जो है जीवन भर निरंतर चलती रहती है। यानी कि सीखना क्या है, व्यवहार में परिवर्तन है। सीखना क्या है, व्यवहार में परिवर्तन है, यानी कि जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। यानी सीखना जो है जन्म के तुरंत बाद से ही प्रारंभ हो जाती है। ठीक है, यह एक जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। ठीक है, और हमेशा हर पल प्रत्येक इंसान कुछ न कुछ सीखता रहता है। लेकिन एक ऑथेंटिक रूप से सीखने का अर्थ क्या होता है, सामान्य अर्थ यानी संकुचित अर्थ में सीख, सीखना का अर्थ सीखना ही होता है। एंड मनोवैज्ञानिक अर्थ यानी व्यापक अर्थ में सीखने का अर्थ होगा अनुभव एवं प्रशिक्षण के द्वारा व्यवहार में परिवर्तन। ठीक है, सीखना क्या है, अनुभव एवं प्रशिक्षण के द्वारा व्यवहार में परिवर्तन। सीखना का अर्थ क्या हुआ, अनुभव एवं प्रशिक्षण के द्वारा व्यवहार में परिवर्तन। ठीक है, यानी कि जो भी हम अनुभव करते हैं और प्रशिक्षण लेते हैं उसके द्वारा जो हम सीखते हैं और जो हमारे व्यवहार में परिवर्तन आता है वही सीखना है। जैसे कि हम किसी चीज को सीख रहे हैं अनुभव से या प्रशिक्षण के द्वारा, ठीक है, तो पहले के ज्ञान से हमारा ज्ञान इम्प्रूव हुआ, उसके बारे में हम जाने और पहले से हमारे व्यवहार में जो है उसके बारे में जानकारी के अनुसार परिवर्तन हुआ और हम नए तरीके से उसको ऑब्जर्व कर रहे हैं, तो वही हमारा क्या हुआ, सीखना हुआ। तो अनुभव एवं प्रशिक्षण के द्वारा व्यवहार में परिवर्तन क्या है, सीखना है। और सीखना क्या है, जीवन प्रयत्न चलने वाली सतत प्रक्रिया है। ठीक है, ये जन्म के तुरंत बाद से ही प्रारंभ हो जाती है। तो व्यवहार में परिवर्तन कैसे कैसे होता है? एक स्थायी परिवर्तन होता है, एक अस्थायी परिवर्तन होता है। जो स्थायी परिवर्तन होता है वही सीखना है। ठीक है, स्थायी परिवर्तन ही सीखना है। जैसे कि एक बार कोई साइकिल चलाना सीख गया तो वो भूलता नहीं है, एक स्थायी परिवर्तन है। ठीक है, वो अनुभव किया, प्रशिक्षण लिया साइकिल चलाने का बार बार, उसके बाद वो जब वो सीख गया यानी उसके व्यवहार में परिवर्तन आ गया, उसके बाद वो स्थायी हो गया, फिर वो नहीं भूलेगा। तो ज्ञान, अनुभव और प्रशिक्षण के कारण व्यवहार में जो परिवर्तन होता है वही सीखना है। ठीक है, वही सीखना है। एंड अस्थायी परिवर्तन में ये जो अस्थायी परिवर्तन होता है वो अधिगम की श्रेणी में नहीं आता है। ठीक है, अधिगम यानी सीखने की श्रेणी में वो नहीं आता है। इसके अंतर्गत मादक पदार्थों का सेवन, बीमारी के कारण, संवेग के कारण जो भी सीखेंगे वो अधिगम के अंतर्गत नहीं आएगा। ठीक है, अधिगम के अंतर्गत नहीं आएगा। तो सीखने की प्रक्रिया की दो प्रमुख विशेषताएं हैं। क्या है कि निरंतरता, सार्वभौमिकता, यानी निरंतरता होना चाहिए, उस क्रिया को बार बार करने से इंसान सीख जाता है। सार्वभौमिकता यानी यूनिवर्सल ट्रूथ होना चाहिए, यानी समस्त पृथ्वी पर यानी सभी जगहों पर उसकी मान्य सर्वमान्य विशेषता होना चाहिए। ठीक है, और सीखने की आ, सीख, कैसे कैसे सीख सकते हैं, सीखने की विधियां क्या हैं, सीखने की विधियों में वो करके सीख सकता है, निरीक्षण करके सीख सकता है, परीक्षण करके सीख सकता है, सम्मेलन और विचार गोष्ठी से सीख सकता है, प्रोजेक्ट विधि से सीख सकता है। ठीक है, किसी चीज को आप कैसे कैसे सीख सकते हैं, पहले तो वो करके सीखेंगे, एक निरीक्षण करके सीखेंगे, एक परीक्षण करके सीखेंगे। ठीक है, प्रैक्टिकली रूप से। ठीक है, और चार लोगों से मिलकर बैठ के विचार गोष्ठी कर रहे हैं किसी चीज पर, तब भी सीखेंगे। एक प्रोजेक्ट विधि, आपको कोई समस्या दे दिया गया, उसको आप स्वयं सुलझाएंगे तो प्रोजेक्ट विधि से भी सीखेंगे। तो इस प्रकार करके सीखना, निरीक्षण करके सीखना, परीक्षण करके सीखना, सम्मेलन विचार गोष्ठी के माध्यम से सीखना, प्रोजेक्ट विधि से सीखना, ये सीखने की प्रभावशाली विधियां हैं। ठीक है, तो हम सीखना क्या है, सीखने की प्रमुख विशेषता क्या है और सीखने की प्रभावशाली विधियां क्या है, इसके बारे में जान गए। अब मैं बात करूंगी कुछ विद्वानों के अनुसार सीखने की परिभाषाएं जो आपके एग्जाम पॉइंट से वेरी इंपॉर्टेंट है, उन्हीं परिभाषाओं को यहाँ पे लिया गया है। तो सभी परिभाषाओं को नोट डाउन कर लीजिए और इस सीखने की परिभाषा जरूर पूछे जाते हैं, जैसे कि गेट्स की परिभाषा, जो सीखना है यानी कि सीखना अनुभव एवं प्रशिक्षण के द्वारा जो व्यवहार में परिवर्तन होता है वो सीखना है। ये परिभाषा किसने दिया है? गेट्स ने। तो गेट्स ने क्या कहा है कि अनुभव एवं प्रशिक्षण के द्वारा व्यवहार में परिवर्तन ही सीखना है। जहां भी अनुभव एवं प्रशिक्षण आ जाए, ठीक है, अनुभव एवं प्रशिक्षण के द्वारा व्यवहार में परिवर्तन सीखना है। तो इनका की पॉइंट अनुभव और प्रशिक्षण है। नेक्स्ट परिभाषा है स्किनर, जो वेरी इंपॉर्टेंट परिभाषा है, हर बार पूछा जाता है। स्किनर ने क्रिया प्रस्तुत सिद्धांत यानी कि सीखने के सिद्धांत आप पढ़े होंगे, तो क्रिया प्रस्तुत सिद्धांत यानी कि अनुकूलित अनुक्रिया का, सक्रिय अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत इन्होंने दिया है और उन्होंने चूहे पर प्रयोग किया था। तो इनकी परिभाषा है कि सीखना व्यवहार में उत्तरोत्तर सामंजस्य की प्रक्रिया है। जहाँ पे उत्तरोत्तर सामंजस्य आ जाए वहां पे समझ लेना ये स्किनर की परिभाषा है। सीखने की, सीखना व्यवहार में उत्तरोत्तर सामंजस्य की प्रक्रिया है, ठीक है। जहाँ पे उत्तरोत्तर सामंजस्य आ जाए या तो व्यवहार में उत्तरोत्तर सामंजस्य आ जाए तो यहाँ पे स्किनर की परिभाषा एक की पॉइंट है इसका, ठीक है। नेक्स्ट परिभाषा है गार्डनर मर्फी की। इनका कहना है कि सीखने में वातावरण संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए व्यवहार में होने वाले सभी प्रकार के परिवर्तन सम्मिलित हैं। इनका कहना है कि वातावरण संबंधी संबंधी जो भी आवश्यकताएं होती है उनके पूर्ति के लिए व्यवहार में होने वाले सभी प्रकार के परिवर्तन जो है सम्मिलित हैं। यानी कि वातावरण संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति जहाँ पे आ जाए अधिगम की परिभाषा में, वहां गार्डनर मर्फी की परिभाषा होगी, ठीक है। नेक्स्ट है किंग्सले एवं गैरी। किंग्सले एवं गैरी का कहना है कि अभ्यास एवं प्रशिक्षण के फलस्वरूप नवीन तरीके से व्यवहार करके अथवा व्यवहार में परिवर्तन लाने की प्रक्रिया को सीखना कहते हैं। यानी कि इनका कहना है कि अभ्यास और प्रशिक्षण दोनों के फलस्वरूप, अभ्यास के फलस्वरूप और प्रशिक्षण के फलस्वरूप नवीन तरीके से हम किसी व्यवहार को कर, करना सीख रहे हैं, नवीन तरीके से व्यवहार करने और व्यवहार में जो परिवर्तन लाने की प्रक्रिया है उसी को क्या कहते हैं, सीखना कहते हैं। तो इनका की पॉइंट क्या है कि नवीन तरीके से व्यवहार करने, ठीक है, नवीन तरीके से व्यवहार करने का शब्द जहाँ पे आ जाए वहां पे किंग्सले एवं गैरी की परिभाषा। नेक्स्ट परिभाषा है क्रो एंड क्रो की। क्रो एंड क्रो का नाम आते ही इन्होंने आदतों पर ज्यादा परिभाषा दिया है। तो क्रो एंड क्रो का कहना है सीखना व्यवहार में आदतों एवं अभिवृत्तियों के माध्यम से व्यवहार में परिवर्तन ही सीखना है। इनका कहना है कि सीखना जो है व्यवहार में आदतों एवं अभिवृत्तियों के माध्यम से व्यवहार में जो परिवर्तन होते हैं वही सीखना है, ठीक है। तो इन्होंने इनके की पॉइंट क्या है, आदतों एवं अभिवृत्तियों के माध्यम से व्यवहार में परिवर्तन, ठीक है, आदतों एवं अभिवृत्तियों के माध्यम से व्यवहार में परिवर्तन।
क्रो एवं क्रो का, ठीक है। ध्यान में सुनिए, ध्यान से सुनिएगा, व्यवहार में परिवर्तन कई लोगों ने कहा है, ठीक है। जैसे कि गेट्स ने अनुभव प्रशिक्षक के द्वारा व्यवहार में परिवर्तन, ठीक है। एंड किंग्सले गैरी ने क्या कहा है कि अभ्यास प्रशिक्षक के फलस्वरूप नवीन तरीके से व्यवहार करने की प्रक्रिया, व्यवहार में परिवर्तन, ठीक है। और गार्डनर मर्फी ने वातावरण संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए व्यवहार में होने वाले परिवर्तन की बात कही है। तो क्रो एवं क्रो की परिभाषा में आदतों एवं अभिवृत्तियों के माध्यम से व्यवहार में परिवर्तन सीखना है। तो जहाँ आदतों एवं अभिवृत्तियों की बात आ जाए वहाँ पे क्रो एवं क्रो की परिभाषा होगी। तो यानी कि इनका कहना है, क्रो एवं क्रो का कहना है एक अन्य तरीके से कि आदतों, ज्ञान तथा अभिवृत्तियों का अर्जन ही अधिगम है। एक अन्य परिभाषा इनका है कि आदतों, ज्ञान तथा अभिवृत्तियों का अर्जन ही सीखना है। तो ये परिभाषा वेरी इंपॉर्टेंट है क्योंकि छोटे परिभाषा ज़्यादा पूछी जाती है। तो एक परिभाषा जो है, नेक्स्ट परिभाषा जो क्रो एवं क्रो का है कि आदतों, ज्ञान तथा अभिवृत्तियों का अर्जन ही अधिगम है, यानी कि आदत और अभिवृत्तियां इसके में आ, इसमें भी आ गया, ठीक है। तो आदतों और अभिवृत्तियों का जहाँ पे शब्द आए वहाँ क्रो एवं क्रो की परिभाषा है अधिगम की, ठीक है। एंड नेक्स्ट परिभाषा है वुडवर्थ की। वुडवर्थ का नाम आते ही यहाँ पे आ जाता है नवीन ज्ञान, नवीन परिस्थितियाँ। ये नवीन ज्ञान, नवीन परिस्थिति की प्राप्ति करने की प्रतिक्रिया ही सीखना है। इनका क्या कहना है कि जो हम जिस परिस्थिति में है उस परिस्थिति से नए उस परिस्थिति को बदलना ही, यानी कि नवीन ज्ञान, नवीन परिस्थितियों की प्राप्ति करने की प्रतिक्रिया ही सीखना है। यानी कि जहाँ पे नवीन ज्ञान और नवीन प्रतिक्रियाओं की प्राप्ति हो जाए, प्राप्ति की बात आए, वहां पे वुडवर्थ की परिभाषा है। गिलफोर्ड का कहना है, ये वेरी इंपॉर्टेंट परिभाषा है कि व्यवहार के कारण व्यवहार में परिवर्तन। ये तो एक लाइन का परिभाषा है, या, याद हो जाएगा, ठीक है। तो व्यवहार के कारण व्यवहार में परिवर्तन, ठीक है, व्यवहार के कारण व्यवहार में परिवर्तन अधिगम है, गिलफोर्ड की परिभाषा है। ये वेरी इंपॉर्टेंट है गिलफोर्ड की परिभाषा। कोहलर का कहना है, जैसे कि कोहलर संपूर्ण सामंजस्य को समझते हैं, संपूर्ण परिस्थितियों को विचार करने के बाद उनका चिंपैंजी जो होता है वो ऊपर केले को खाता है, तो उसी प्रकार से इनका परिभाषा भी है कि कोहलर का कहना है कि संपूर्ण परिस्थितियों का संगठन ही सीखना है। जहाँ पे परिस्थितियों का संगठन शब्द आ जाए वहां पे कोहलर का है परिभाषा होगा। थॉर्नडाइक नेक्स्ट परिभाषा है थॉर्नडाइक, यानी कि उनका कहना है कि उपयुक्त अनुक्रिया के चयन तथा उसे उत्तेजना से जोड़ने को अधिगम कहते हैं। क्या कहते हैं? उपयुक्त अनुक्रिया के चयन तथा उससे उत्तेजना से जोड़ने की प्रक्रिया को जोड़ने को अधिगम कहते हैं, ठीक है। तो अनुक्रिया का चयन जहाँ पे आ जाए, चयन शब्द, वहां थॉर्नडाइक की परिभाषा होगी। नेक्स्ट परिभाषा है चेयरमैन की।
इनका कहना है कि सीखना एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा अभिवृत्ति या अभ्यास या व्यवहार में अपेक्षाकृत स्थायी परिवर्तन होते हैं। जहाँ पे स्थायी परिवर्तन शब्द आ जाए वहां पे चेयरमैन की परिभाषा होगी। क्रोनबैक, नेक्स्ट परिभाषा है क्रोनबैक। इनका कहना है कि अधिगम की अभिव्यक्ति अनुभव के परिणाम स्वरूप व्यवहार में परिवर्तन के रूप में होती है। अधिगम की अभिव्यक्ति क्या होता है कि अनुभव के परिणाम स्वरूप व्यवहार में परिवर्तन, ठीक है, अनुभव के व्यवहार स्वरूप व्यवहार में परिवर्तन, क्रोनबैक की परिभाषा। तो ये थी अधिगम की कुछ परिभाषाएं, ठीक है। अब जान लेते हैं कि अधिगम की विभिन्न विद्वानों के अनुसार विशेषताएं क्या है, उन्होंने कितनी कितनी विशेषताएं दी हैं, तो इसके बारे में भी जानना आवश्यक है। तो अधिगम की विशेषता जो है याकम तथा सिम्पसन के द्वारा सबसे पहले जानेंगे यापन, याकम तथा सिम्पसन के द्वारा अधिगम की विशेषता। जैसे कि उनके अनुसार इन्होंने अधिगम की नौ विशेषता दी है, बताई है। पहला है अधिगम विकास है। अधिगम क्या है? विकास है। जबकि हम कोई चीज नई चीज सीखेंगे तो नया विकास हुआ, यानी निरंतर चलने की प्रक्रिया है, विकास भी निरंतर चलने की प्रक्रिया है। अधिगम समायोजन है, ठीक है, अधिगम समायोजन है, यानी शिक्षा के द्वारा यानी सीखने के द्वारा ही हम किसी चीज में समायोजन करते हैं। अधिगम अनुभवों का संगठन है, ठीक है, क्या है? अनुभवों का संगठन है, और अनुभव, अनुभव, अनुभवों का ये संगठन है। और अधिगम नेक्स्ट क्या है? अधिगम जो है उद्देश्यपूर्ण होता है। हम कोई भी चीज सीखते हैं तो किसी उद्देश्य से ही ना सीखते हैं। और नेक्स्ट है अधिगम विवेक एवं सृजनशील होता है। एंड नेक्स्ट है अधिगम जो है क्रियाशील होता है। अब स्थिर रह के तो हम कोई चीज सीख नहीं सकते, एक क्रियाशील होता है। नेक्स्ट है अधिगम व्यक्तिगत और सामाजिक दोनों होता है। हम व्यक्तिगत रूप से भी सीखते हैं, चार लोग मिलकर भी सीखते हैं, ठीक है, दोनों होता है। नेक्स्ट है अधिगम जन्य यानी परिणाम स्वरूप होता है, ठीक है, यानी नेचर और नर्चर इसके अंतर्गत आ जाते हैं, ठीक है। तो अधिगम जो है वातावरण जन्य एवं परिणाम स्वरूप होता है। नौवा है, लास्ट है इनकी विशेषता, व्यक्ति के आचरण को प्रभावित करता है, व्यक्ति के आचरण को प्रभावित करता है। तो इन्होंने याकम एवं सिम्पसन ने नौ परिभाषा, नौ विशेषताएं बताई हैं कि अधिगम विकास है, अधिगम समायोजन है, अधिगम अनुभव का संगठन है, अधिगम उद्देश्यपूर्ण होता है, अधिगम विवेक एवं सृजनशील होता है, अधिगम क्रियाशील है, अधिगम व्यक्तिगत और सामाजिक दोनों है, अधिगम वातावरण जन्य परिणाम स्वरूप होता है, अधिगम व्यक्ति के आचरण को प्रभावित करता है, ठीक है। और नेक्स्ट विशेषता माइकाइवर एवं मैकाइवर एवं पेज के अनुसार अधिगम की विशेषता है, इन्होंने छह विशेषताएं बताई है अधिगम की जो वेरी इंपॉर्टेंट है। इन्होंने बताया है कि अधिगम व्यवहार में सतत परिवर्तन है जो जीवन प्रयत्न चलता रहता है। इस बात को मैकाइवर पेज ने कहा है कि अधिगम व्यवहार में सतत परिवर्तन है। एक एक परिभाषा के रूप में भी बन सकता है कि अधिगम व्यवहार में सतत परिवर्तन है जो जीवन प्रयत्न चलता रहता है। इस बात को किसने कहा है? तो मैकाइवर पेज ने कहा है। तो इन पहला पहली, पहली विशेषता इन्होंने बताया है कि अधिगम व्यवहार में सतत परिवर्तन है जो जीवन प्रयत्न चलता रहता है। दूसरा इन्होंने बताया है कि ये अधिगम सर्वांगीण है, यानी कि हर जगह विद्यमान है। तीसरा इन्होंने बताया है कि विकासात्मक प्रकार का है, ठीक है, बात वही है घुमा फिरा के। चौथा है कि प्रोत्साहन की प्रक्रिया है। पांचवा है अधिगम सदैव उद्देश्य परक होता है, यानी छठवां है अधिगम तैयारी व अभिप्रेरणा पर निर्भर करता है कि आपकी तैयारी कैसी है, आपकी अभिप्रेरणा यानी कि उत्सुकता कितनी है, कितना आप उसके सीखने के लिए प्रेरित हैं, इस पर निर्भर करता है। तो इन्होंने छह विशेषता बताया कि अधिगम व्यवहार में सतत परिवर्तन है जो जीवन प्रयत्न चलता रहता है, ये अधिगम सर्वांगीण है, अधिगम विकासात्मक प्रकार का होता है, अधिगम प्रोत्साहन की प्रक्रिया है, अधिगम सदैव उद्देश्य परक होता है, अधिगम तैयारी और अभिप्रेरणा पर निर्भर करता है। अब मैं बात करूंगी सीखने को प्रभावित करने वाले कारक, जो कि इसमें से क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। इसे सीखने को क्या-क्या प्रभावित करते हैं, इसको ध्यान से सुनिए। सीखने की गलत पद्धति, पद्धति। सबसे पहले बात की यदि हम गलत पद्धति से सीख रहे हैं, जाहिर सी बात है कि वो सीखने को प्रभावित करेगा, हम अच्छे से नहीं सीख पाएंगे या गलत सीख जाएंगे, ठीक है। एंड दूसरा है शारीरिक मानसिक थकान, शारीरिक रूप से थके हैं तब पर भी हम अच्छे से नहीं सीख पाएंगे, सीखने में मेरा मन नहीं लगेगा, आपका मन नहीं लगेगा। मानसिक रूप से थके हैं, कोई तनाव है, स्ट्रेस है, तो भी हम सीखने को प्रभावित करेगा। नेक्स्ट है सीखे जाने वाले के कार्य का अधिक कठिन और जटिल होना, ठीक है। जैसे कि कार्य अधिक कठिन है तो देर से सीखेंगे, सरल है तो जल्दी सीख जाएंगे, ये प्रभावित करता है। नेक्स्ट है उचित अभिप्रेरणा का अभाव और रुचि में कमी आ जाना, ठीक है। यदि कोई भी कार्य हम सीखना चाह, कोई हमको सिखाया जाता है कि यदि जो सीख रहा है उसके पास अभिप्रेरणा नहीं है, रुचि नहीं है उसको सीखने की, वो प्रेरित नहीं है, तो वो नहीं सीख सकता, तो ये भी सीखने को प्रभावित करता है। नेक्स्ट है पुरानी आदतों का नई आदतों के साथ सामंजस्य। जैसे कि आप कोई नई चीज सीख रहे हैं, आप किसी पुरानी आदत के अभ्यस्त हैं, तो नई आदतों को सीखने के साथ संघर्ष होता है।
नेक्स्ट है सीखने वाले का शारीरिक और मानसिक रूप से अस्वस्थ होना। या शारीरिक मानसिक रूप से वो अस्वस्थ है तो वो किसी भी क्रिया को अच्छे से नहीं सीख पाएगा, ना तो कर पाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है उचित ध्यान का अभाव अथवा व्यवधान। यदि आप में एकाग्रता नहीं है उसको सीखने के लिए, ठीक है, तो हम नहीं सीख सकते। नेक्स्ट है सीखने वाले का थोड़ी सी ही सफलता में संतुष्ट हो जाना, यानी कि थोड़ा सा हम सीख लिए या थोड़ा सा किसी चीज़ को सीख लिए, अब सोचा हो गया, हम सीख गए, तो ऐसी संतुष्टि हो जाना ही सीखने को प्रभावित करता है, ठीक है, सीखने को प्रभावित करता है। तो इस वीडियो में हमने क्या सीखा कि सीखना क्या है, तो सीखना अनुभव एवं प्रशिक्षण के द्वारा व्यवहार में परिवर्तन है, यानी कि जहाँ पे अनुभव एवं प्रशिक्षण के कारण व्यवहार में परिवर्तन नहीं दिया रहेगा, डायरेक्ट व्यवहार में परिवर्तन होगा, वहाँ भी ये सही होगा, ठीक है। और जीवन प्रयत्न चलने वाली सतत प्रक्रिया है, तो कुछ भी इसमें से दे सकता है। क्वेश्चन देगा कि सीखना क्या है, कभी व्यवहार में परिवर्तन दे देगा, कभी अनुभव एवं प्रशिक्षण के द्वारा व्यवहार में परिवर्तन दे देगा, कभी जीवन प्रयत्न चलने वाली सतत प्रक्रिया है ये दे देगा, ठीक है। तो या स्थायी परिवर्तन है, या ज्ञान अनुभव प्रशिक्षण के कारण व्यवहार में परिवर्तन है, ठीक है। तो इनकी कुछ विशेषताओं को हमने पढ़ा, सीखने की प्रक्रिया की प्रमुख विशेषताओं की पढ़ा, यानी कि इनकी निरंतरता और स्वाभाविकता प्रमुख विशेषता है। इसके किस विधि से हम सीख सकते हैं, सीखने की प्रभावशाली विधियां क्या है उसके बारे में जाने, करके सीख सकते हैं, निरीक्षण करके सीख सकते हैं, परीक्षण करके सीख सकते हैं, सम्मेलन विचार गोष्ठी बना के सीख सकते हैं, प्रोजेक्ट विधि से सीख सकते हैं, कुछ विद्वानों के अनुसार विशेषताएं सीखे एंड सीखने को प्रभावित करने वाले कारकों के बारे में जाने। तो दोस्तों I hope कि वीडियो आपको बहुत अच्छे समझ में आया होगा। जो भी कमी होंगी उस कमेंट में जरूर बताइए एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक भी शेयर कीजिए। पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो नेक्स्ट टाइम अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।